विदेशी देशों में यात्रा करते समय अक्सर भाषा को लेकर काफी परेशानी होती है और ऐसा ही कुछ पुर्तगाल में एक पर्यटक के साथ हुआ। पुर्तगाल गए अजरबैजान के एक रूसी स्पीकर के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, जिसे शायद वो जिंदगी भर ना भूले। यहाँ वो लिस्बन के एक कैफे में पहुंचा। उसे अनार का जूस ऑर्डर करना था, लेकिन वेटर को कैसे समझाता, तो उसने एक लैंग्वेज ऐप का इस्तेमाल किया। उसने पोमग्रेनेट को पुर्तगाली में ट्रांसलेट किया। ऐप ने इसका गलत ट्रांसलेशन ग्रेनेड से दे दिया। जैसे ही शख्स ने वेटर के सामने ये शब्द बोला, तभी बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई। वेटर को लगा कि ये बम से उड़ाने की धमकी दे रहा है। वेटर ने तेजी से जाकर पुलिस को फोन किया। यहाँ 5 पुलिस वाले पहुंचे और शख्स की गर्दन पकड़कर नीचे गिरा दिया और उसके हाथों में हथकड़ी लगा दी। इसके बाद उसे पास के पुलिस स्टेशन ले जाकर उससे कड़ाई से पूछताछ की गई। लेकिन जब इस पूरे मामले की छानबीन हुई और पुलिस ने बारीकी से इस पूरे मामले को समझा, तो उन्होंने उसे छोड़ दिया।